उपर देखो भाई पूरे रोड पे पूरा उजाला का उजाला यह चेक करिए वाई अंदर की जो चेप होती है सारा खेल ही उसी इसका और इसके उपर जो लैंस है इसका खेल है और यह देखो भाई मतलब आपको लाइट का पत्र यह देखो टावर भी आपको दिख रहा लेजी बेओं सब्सक्राइब आप सब्सक्राइब यह देखो पूरी की पूरी दिवार यहाँ पर है यह देख सकते यह चुक्ति और यह देखो तो इसमें अपना क्या है इसमें अपना प्रोजेक्टर यह दो इंच वाला यह सारे तीन इंच वाले तो भाई यह देखो ऐसा कुछ कि भाई जीवा वर्सी स्टेर तीन इंच में कना कि प्रोजा प्रोजें वाला यासख र्स्पास हो यह श्रेक्टों सब्सक्तों सेट काली विर देखें हैं तक नीचे रहेगा जी देखो दोनों में कॉम्पिटीशन रहने वाला आप देखते हैं कि मार्केट में खड़ा कोन उतरता है ना तो अगर तुम्हें पता है कि मन्नुप एक पास आए तो यह दोनों ऐसे उड़ेंगे मार्केट में रोक टिर्मन है टेस्टिंग के लिए उसके बाद आगर के अज यह भी कम बढ़ते हैं यह कितने पीस लग रहे हूंगे यहां पर यह सो पीस है बंदेंगे वहाई कैसे सो पीस है तो भाई एक गिन लो एक जो तीन चार पांच छे साथ आट नो नो और दिवार देखें तो तीन चार नो जॉक दो तीन चार पाई छे इंटू नाइन कर लो तो एक आधा कमर है सकता है कि देगो इस पास हो और यह इसकी इतनी कौंटिटी रहने वाली है इसकी इन अब दिवाल पर जो है वह बता रहे हैं आप को ना कही वैस समयरे वैस तो पूरा स्टोक है जितना ची उतना मिलने वाला तो आपके सामने अभी है इसके लब जो स्टोक भड़ा पड़ा वो लगए तो यह रहने वाले है सबसे पहले विया किससे स्टाट कर रहे हैं कि सामने वाले को ना यह ना लगे कि भाई हमारे स्कीम का टाइम निगल जाए और देखो टाइम तो निकल जाता है मैं हमेशा व सब्सक्राइब तो आज मोगा आचका है वाई प्रजेक्टर के लिए आपने पहले भी करनी है अगर दो हंटे पहले आपके दो तीन हजार पर बस्ते हैं तो बुरी नहीं है उसमें बात बहुत बंदे सोचरों कि भाई अभी मन्नुविया और रेट नीचे लाएगा यह यह सब्सक्राइब करते हैं तो यह कुछ भैतरी लग रहा है जैसे जीवा के लिटी मार्केट में बहुत ज्यादा बूम है तो यह याद है एक सो बीस वाट ने जो बूम मतलब की वह शायद एक सो बीस करेंशना मार्केटिक अगर बंदे को वही लगानी है तो वही वाला चीज इसके साथ रहने वाली है कही नगहीं है अपना जस्पाय करता है अपने क्वालिटी को सब चीज़ों को लगबग यह देट सो वाट में करते हैं गमती पर स्टेबल पावर जो है नबबबब सर सो के असपस रहती है एक स्टेबल पावर जो इसके अन्दर दु या तीन वाट का पड़ता है जादा पर नहीं पड़ता क्यों गरस्किवान कि इसके स्टेबल पावर की बात करें वो कितने हो जीटे इंचे अगर यह हम सेफिंद्ग यह वाटुर्टेज पर ट्राय करते हैं अगर वह जिसम तो यह 120-130W पर जाएगा और मैं जो ट्राइब करता हूं वो गाड़ी के हिसाफ से त्राइब करता हूं जो मैक्सिम जो सबसे कहते हैं बुरी कंडिशन होती है सबसे हाई-end करण जार पासाइब होता है उसमें क्या होता है कि इसके अदर आपी जो पावर है वो हीट होने के व चाहिए जो पर दिखाने करेंगे चैक करेंगे आपको गाड़ी वाइब यहां पर लोग बहुत सर लोग यहीं सरफ लेंग करते कि इतनी चोटी सी जगहां में एक छोटे से रूम के अदर आप क्या दिखा लोगे तो यहां पर सरफ यह दिखाना चाहते हैं कि यह एक झाहिए जिवा को इनगे लोगे जाएन फ़्यहां ने रहां पर सिल जिवा घल रहा है तो वपर नीचे मैं आपको एक समझा जाजाएगा वीडियो के अंदर ही में मेरे लिए जीवा जादा बैट निए जीवा के बिल्कॉल तो एक डिफ्षान्स हो जाता है रहां हम ने ब तो उससे बेटर प्रफॉमेंस GTR में दी गाई न पर इस प्राइस रेंज के अंदर कोई भी प्रजेक्टर बीट नहीं कर तक प्राइस रेंज में लोगों ने कॉपी जरूर करी प्रफेशनली जो कहते हैं कि एक नेक्स लवल वाली चीज जो भी कहते हैं लेकर आने वाला कौन था जिसने अच्छे से अच्छे ब्रैंड की ब्रैंड बढ़ा दी इसने और उसके बाद जीवा है दोनों टकर में हैं कहीं ना कहीं में को जो परसनल लगता है बाकि देखो सब सब्सक्राइब करते हैं कि इस तरीके से रहने वाला है सारे इसका बॉक्स वगएरा यह देख लिए बात क्या है पता है क्या है काफी लोगों को यह लगे का कि यह भाई ना आई पीएच मश्वाट था ना वैसे ही होगा बिल्कुल अब यहां पर कन्फूजन दूर करता हम सबसे बहले आकर कि आप लोगों की कि आई पीएच के जो एम 617 है ना वो सिरफ और सिरफ चालिस वाट है टोटल चालिस वाट ह चालिश्य का गवाटवेच कि यह लोगवाटव परकुता है ना उसकी पहले अन्दाजिख के लोगवागों कान व्होट पावर मुंट पहर लिए कि अच्जेवा जिवागे लेकर ने लेते हैं जीवा अंहीए आप एक सुछुँ लेटी लेटे है बिल्कुल जो आ परक हो बहुत लोगों यह डाउट होगा कि भाई शेप तो ऑल्बो सिमलर दे दी है सबसे बड़ी बात क्या होती है चाइना के अंदर बहुत सारे से ब्राइंट्स है जिनकी फैक्ट्रियां मैंनुफेक्ट्रिंग सेम जगह पे होती है बट उसके अंदर आप कॉस्टिंग एक्ट्र इसे बीट और पैसे एक्ट्र खर्च रहे हो सेम जगह पे और भी कापी करें बनवा लिया है बिल्कुल और सेम एस जिट्या नहीं बना पाया कोई भी तक बिल्कुल इसकी डूब्लेक्ट कॉपी भी अहीं है असली जो बॉक्स आता है ना नीटियर गेंडर वो यह आता है इसके उपर 2022 अप्ग्रेड हाई पावर लिखा होता है और यह डबे की पहचान है लोगोंने दूसरे कलर के डबे भी बनवा दिये हैं बट इफिनिटली कॉपी करने पर तो हिंदुस्थान तब से आगे है यार बिल्कुल हिंदुस्थान में तो पोई री सी इसकी लोग बिल्कुल तो वाई जी देखो यहां पर है ब्लू लेंस फर्स्टिंग सेकंड इसके अंदर जो चिप है इसकी ओसराम चिप है यहां पर जीवा की ब्रेंडिंग आपको देखने को मिल जाएगी बिल्कुल यहां पर इसका हाईवी कैन्वस दिया हुए जो भी एरर कि आपकी गाड़ी में कोई भी चेकिंग लाइट नहीं आती है इसके लावा जितनी इसको पावर नीड है मतलब की माली जिए इसको अगर गाड़ी से पावर मिल रही है 70 वाट की तो यह उसी इसाब से प्रफॉर्मस करेगा बर साथ में रिले वारिंग डालते हैं अगर आ इसके प्राइजिंग के बारे में यह हम चैकिंग करने के बाद बताएंगे चैक करने के बाद हाना क्यूंकि फिर आप यार बग जाओ गए ना रेट वेट सुनके जो भी पहले चैक करो तसल्ली से दिखाएंगे बैठा के जैसे भी तुम बैड पर लोटे या कुरसी बैठ चलते हैं बाइज सीधा पार्किंग की तरफ बाइज आ चुके हैं अपनी अल्टों को भून खुल चुका आया तो अपनी अल्टों से चैक होती है ना छोटे से जाते हैं तो अब सही समझ सकते हैं जल रहे तो सम में चलने वाले बहुत बंदे गए तरुन बैटरी से चला चाहिए तो उसी हिसाब से कुछ सिमिलर कैटिगरी यहां पर अप्लाए होती है तो इस तरीके का स्पेस एक सड़क पे चाहिए होता है ना क्या भी लंबी भी है चोडी भी है तो उसी हिसाब से कुछ इस सिमिलर कैटिगरी यहां पर भी अप्लाए होती है तो चोडी है सिंगल ले कह सकते हैं और लंबी इतनी है कि जितना आपको से अबिश्चन लाइट चाहिए होती है देखने के लिए मतलब कि इतनी दूरी तक हम दिखाते हैं जितने डिसंस का हम दिखाते हैं बिल्कुल इस से कम रेंज आपको चाहिए होती है इंस्टॉलेशन के बाद में और हमारी जो रेंज होती है न वह उससे जाधा ही होती है तो उसकी आउटपूट उससे थोड़ी कम ही रहती है बिल्कुल तो यह है अब स्टार्ट करते हैं पहले दिखा रहें आपको जीवा तो जीवा से यह रिस्पॉंस रहने वाला है यह चेक कर सकते हो यह अपना जीवा तो यह एक का रिस्पॉंस है अब यह तो बिल्कुल अभी हमने दोनों अब अगर आप पूरी कार में लगा होगा ना फिर कैसा आएगा वो भी आपको चेक कराते हैं तो है बराबर हां यह देखो अगर आप देख सकते हो प्रॉपर हां जी यह देखो इस प्लेश्मेंट पर यह रहा यह हाई भी मैं अपना लो करना यह देखो लो में ऐसा रहेगा जब हाई कर दोगे हाई हाई करूं यह देखो मतलब कि हैडलेट जलाने की जरूद नहीं है यह मज़ा देदेगा पूरा अपना भाई एक चेक हुआ है अभी यह मतलब जीवा अब नेक्स ब्रेंट चेक कराने वाले जीट्या तो अब इसकी बताते हैं प्रैजिंग है दोनों की दिखाने के बाद बताते हैं दोनों की कठी लास्ट में बताइगा ना तो अभी दोकत दिखाया एक कभी एक बार अ आपको और भाई साब यह चेक करो वनलब पूरा उजाला का उजाला रहने वाला है फुल बढ़िगा यह देखो हाई पे यह देखिए थोड़ से ओटेड़ा करो यह देखो बाई पूरी रोशनिया एक पर इस पर पेड़ पर की तरह और यह देखो बाई मनला आपको लाइ तो घर दिक्र होगा बढ़िया तरीके से कितना पूरा उजाला रहने वाला यह देखो यहां तक उजाला जा रहा है घर पर करना यह देखो यह देखो बाई यह दिखातें आपको नेंस्ट अपना सब्सक्राइब तो अपना चेक कराने वाले हैं जीटी यार यह देख लो वाई इससे प्रचानी होगे दोनों के डिफ्रेंस चेक कराएंगे पहले एक जला के दिखाएंगे फिर दोनों दिखाएंगे कि कैसा क्या रहा है रिजल्ट है ना तो अब नई चीज हमने लगाने के तरीके भी बहुत चैंज हो सकते हैं लेकिन हम रिकमेंड करेंगे उसके आधा हमने एक टेस्टिंग कर लिए कि बहुत विकार व्यू है मतलब सामने वाले उसके परेशान हो मतलब ऐसे तरीके से मैं शौर कर सकता हूं आज से पहले किसमें टेस्टिंग निकराई होगी यो पहले मतलब तो भी आपको चैक करते तो भाइि यह देखो अब आपको चैक कराने वाले पहले एक चैक करेंगे फिर दूसरे चैक करेंगे पूरा खालिया भांपार लिए पिरोसर के साथ यह रिस्पॉनस मतलब इक हो सकते हो और क। कि यह देखो है भी मिए कुछ इसका इस तरीके से रहने वाला या ना यह जीटिया रहे आप सभी के सामने तो आप मनूं भी कुछ नए तरीका बतारते वह तो दिखाऊ ज़रा यह चेक करो भाई सहाब यह देखो अगर इसको ऐसा लगाएंगे तो भाई क्या सा रिस्पोंज भाई पूरा उजाला यह चेक करिए अगर सामने से अगर आप सभी को दिखाऊंगा तो भाई वह मैं रिकमेंट ने करते इसको ऐसे लगाना पर अगर सामने से देखोगे ना आख नी कुलने वाली इस तरीके से ऐसा रिस्पोंज है इसका पर वैसे हम आपको एक बस वैसे म यह देखो तो यह थोड़ से नावाश ट्रेडर करा है तो अगर सीधा कर देते हैं इसको नहीं करते जैसे लगेगा तो यह इस तरीके से ऐसा लगेगा अब एक का रिस्पोंस दिखाना एक बंद कर देना यह देखो एक नीज एक अटा दिया भाई यह देख लो और यह देख अबी जो जीटियर का रेट है ऑपर टाइम परेड में साढ़े साथ चल रहा है कोई पर नहीं है इसके बाद जीवा जो रेट है वैसे तो साढ़े गया रहा है बट हम उस टाइम पी रेट के लिए साढ़े आर्ठ आरपे देंगे नहा प्रोटक्ट आए लांचिक नहीं है तो जो ऑफर टाइम परेड के साब से आया है वो साढ़े आरद आरपे का तो रेट है जीवा का साढ़े आरपको जीवा साढ़े साढ़े साथ अपना में है स्टेबल पावर इसकी जो रहेगी लगब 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 भी कोई आपकी पिचानवे से सो वाट क्या सब रहती सबस्क्राइद आरे साढ़ों लगफ तो मात करति लिए तो इसकी गारेंट्यों वड्यकार किया रहने वाले परलब कि उसकी ब्राइंड की बैंड हो जा रखी है तो मेरे तब से मोस्ट रिकमेंडेट जीटियर है किसी का बजट हजार पर जाता है तो वह जीवा भी लगा सकता है तब कि अपने अपनी पॉकेट अलाओ और नहीं तो आप आओ गे नहीं आप दोन आपको चेक करना दे ज सकते हैं और हमाई तरफ से मोस्ट रिकमेंडेट में से एक है तो जीटियर के बाद कुई नहीं प्रोड़क्त आगे तो सबसे अच्छी तीस कहा है कि इसके दर हम आपको आपको आप लोगों के लिए बिल्कुल साथ-साथ में रेट भी आपकी पॉकेट के हिसाब से हम तो टाइमिंग होती है बहुत लिमेटे होती है तो प्लीज उस टाइम पीरिट के अंदर आप ले लिए कीजिए क्योंकि उसके बाद हम आपको वह रेट ना दे पाए तो उसको को फायदा नहीं है और हम यह चाहते है कि हमारा प्रोड़क्त जा-जा-जाद लोगों तक पह बिल्कुल बिल्कुल उसके कि अधर हम एक्सेंड नहीं करते हैं मतलब कि उसकी पावर को और जाधा एक्सेंड नहीं कर सकते हैं कि अगर 15-20 Watt है तो इन मिल चे 20 Watt ही रहेगी वह बढ़ा नहीं सकते उसके पावर को जिए हम इन प्रोडेक्टर का यूज करते है ताकि उनक डिलिवरी है अगर वेबसाइट से मगाते हैं यह मैं ऑप्षन है लेजी पे ऑप्षन है पार्टिशल पेमेंट मतलब होता है आपका आधी पेमेंट आपको अभी देने हैं आधी पेमेंट आपको COD पे देनी है डिलिवरी चार्ज उसमें बढ़ जाता है 500 रुपे कम से कम COD की चार्ज लगेगा ही लगेगा यह माइंड में डाल लेना अगर से लिए हम आपको पार्टिशल पेमेंट में आपको ओपर वाला रेट नहीं दे पाएं बिल्कुल सीधी बाद उसके अंदर COD चार्ज जारा लगता है वह 500 रुप एक्स्ट्रा ही लगेगा वह आपको ही एक्स्ट्रा है कम से महाँ तो इसकर आपको तरहीं लिए यह आपको 500 रुप एक्स्ट्रा से RS प्ल फांड एक्स्ट्रा है तो यह इंस्टॉल की तो आपको आज की वीडियो आपको साथ चीज़ आपको दिखा दिया है डिस्क्रिप्शन में साथ डिल्स आ रही होगी और यहां तक वीडियो देखने आपका यह बहुत बहुत धन्यवाद तो मिलते हैं जल्दी नेक्ष वीडियो के साथ